Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. और आज हम डिस्कस कर रहे हैं सेकेंड पार्ट platetectonictheory का। पिछले वीडियो में मैंने आपको बहुत ही डिटेल में बेटा समझा दिया है कि प्लेट का मतलब क्या होता है, बहुत ही अच्छे से समझाया है। I hope तुमको बहुत ही अच्छे से समझ में भी आया है। आज हम समझेंगे टेक्टोनिक का मतलब। प्लेट क्या था बेटा? प्लेट था पार्ट ऑफ लिथोस्फीयर, यही था लिथोस्फीयर का एक टुकड़ा, यही मैंने समझाया था। लिथोस्फीयर क्रस्ट और upper part of outer mantle को मिलके बना था और सॉलिड था। लिथो शब्द का ही मतलब सॉलिड होता है, ये मैंने तुमको समझाया था। अब देखो, वैसे तो तुमने देखा था कितने सारे प्लेट्स हमारे, वो सारे के सारे मेजर प्लेट्स थे, माइनर भी हैं कुछ कुछ, ठीक है। हम मेजर प्लेट्स पे इतना ज़्यादा कुछ हमारा प्लेट का चर्चा नहीं होगा, because of course you are very you know small, अभी तुम और भी ज़्यादा बड़े लेवल पे नहीं गए हो। इलेवन ट्वेल्व पे शायद जो, अ, ह्यूमैनिटीज़ लेके पढ़े उसको ये सब पढ़ना पड़ सकता है, ठीक है, वो भी बहुत ही इंटरेस्टिंग होगा, इजंट it. तो प्लेट देखो मूव कर सकता है, तो हम टेक्टोनिक को समझते हैं, यानी अब मूवमेंट को समझते हैं, ठीक है। सबसे पहला ये एक प्लेट है और ये एक प्लेट है, ये एक प्लेट है और ये एक प्लेट है। एक प्लेट दूसरे प्लेट के करीब आ सकता है। प्लेट क्या है? टूटा हुआ हिस्सा है ना लिथोस्फीयर का। प्लेट में ओशन का भी हिस्सा हो सकता है और फिर साथ ही साथ हमारे पास कंटिनेंट का भी हिस्सा हो सकता है। मैंने पिछले वीडियो में बताया तुमको। तो दो प्लेट साथ में सामने सामने आ सकते हैं। जब दो प्लेट सामने आते हैं इसको हम लोग बोलते हैं कन्वर्जेंस। कन्वर्जेंस, कन्वर्जेंस शब्द जो इंग्लिश जानते हैं मेरे बच्चे, वो जानते हैं कि कन्वर्जेंस का मतलब होता है पास आना, है ना। कन्वर्ज यानी करीब आना। तो दो साइड से ऐसे करीब आते हैं जो प्लेट्स, वो कन्वर्जेंस, हम या बोलते हैं कन्वर्जेंट प्लेट्स, या फिर बोल सकते हैं कन्वर्जेंट प्लेट बाउंड्रीज। प्लेट का ये बाउंड्री करीब में आ रहे हैं तो ये लोग कन्वर्जेंट प्लेट बाउंड्रीज हो जाता है। फिर या तो एक प्लेट दूसरे प्लेट के दूर जा सकता है, हो सकता है नहीं, ये प्लेट इधर गया, ये प्लेट इधर गया, this can also possibly happen. जब दो प्लेट एक दूसरे से दूर भागते हैं तो हम इसको कहते हैं डाइवर्जेंट प्लेट्स, डाइवर्जेंट प्लेट्स। तो इतना ज़्यादा डिटेल में नहीं समझना है, जो बेसिक फंडा है वो समझना है यहाँ पे। और नंबर थ्री, ना सामने आएँगे ना दूर जाएँगे, बस साइड साइड में ऐसे हिल सकते हैं। देखो हिल क्यों रहे, ये तो एस्थेनोस्फीयर के ऊपर है। मैंने एग्जाम्पल दिया था कि तुमने ग्लास में पानी रखा है, पानी में एक आइस का क्यूब रखा है, उस आइस के क्यूब को लिथोस्फीयर समझो और उस पानी को तुम एस्थेनोस्फीयर समझो। एस्थेनोस्फीयर सेमी सॉलिड होता था और इसी के ऊपर लिथोस्फीयर फ्लोट करता था। ये मैंने पिछले क्लास में बताया या नहीं?
तो एस्थेनोस्फेयर के वाइब्रेशन से ये प्लेट्स या तो करीब आ सकते हैं, या तो दूर जा सकते हैं, या तो ये साइड साइड में ऐसे हिल सकते हैं, ठीक है। तो या तो ये हिल सकते हैं साइड साइड में, ये इस साइड को हिला, ये इस साइड को हिला, ऐसे साइड साइड में ऐसे हिल सकते हैं। इसको हम लोग बोलते हैं ट्रांसफॉर्म। दीदी क्या एक एक करके सब पढ़ेंगे हम? नहीं, बेसिक हमारा मतलब इसी से होगा। इंक खत्म हो गया, मैं let me change the pen. Basic हमारा फंडा यही होगा, इसी को समझेंगे, ठीक है। बाकी सब मैं मिटा रही हूँ, तो याद रखना मूवमेंट इस तरीके से तीन तरीकों में हो सकता है। अब हम लोग समझते ओके बेटा, याद करो जियो सिंक्लाइन वाला चैप्टर, आई मीन टॉपिक, अर्थ था। अर्थ में एक सुपर कॉन्टिनेंट था और एक सुपर ओशन था। सुपर कॉन्टिनेंट को तुम क्या कह रहे थे? टेल मी, पैंजिया। और इस सुपर ओशन को पैंथालासा, यही कह रहे थे ना। फिर पैंजिया में ब्रेक हो गया, दो हिस्सों में बट गया, दो हिस्सों में बट गया। ऊपर वाले को अंगारा लैंड। अब एक बच्चे को डाउट था कि अंगारा लैंड और लॉरेशिया क्या सेम है? बिल्कुल बेटा, एकदम सेम है, ठीक है। सो अंगारा लैंड को ही हम प्यार से लॉरेशिया भी कहते हैं, नो वरीज कहते होंगे। नीचे वाले को हम कहते हैं गोंडवाना लैंड, ठीक है। और इसका फर्दर टुकड़ा होता रहा, ये और भी टुकड़ों में बंटता रहा, ठीक है दीदी समझ में आया, टुकड़ों में बंटता रहा। ऊपर वाले से बेटा नॉर्थ अमेरिका, यूरोप, एशिया ये सब बना। जो तुमने पिछला प्लेट वाला पार्ट देखा होगा, प्लेट्स मैंने दिखाया था, नॉर्थ अमेरिका, यूरोप, एशिया इधर से ही बना। और नीचे वाले से साउथ अमेरिका, फिर तुम्हारा अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया, अंटार्कटिका, ये सारी चीज़ें बनी। और अफ्रीका से टूट कर ही तुम्हारा इंडिया बना था। ये सब हमें नहीं जानना है, क्या जानना है ये सुनो, ठीक है। इतना तुमको आइडिया होना चाहिए। ये सारे पार्ट टूटते गए, क्यों टूटते गए? बिकॉज दीदी एस्थेनोस्फेयर में जो सेमी सॉलिड कंडीशन में हमारे रॉक्स थे, मैग्मा था, वो वाइब्रेट होता था, वो हिलता था, तो इसलिए लिथोस्फेयर जब वो बर्दाश्त नहीं कर पाता था तो वो टुकड़ों में टूट जाता था। उसी को आप प्लेट्स कह रही थी तब से। बिल्कुल। यहाँ पे बेटा जैसे समझो ये एशिया है, एशिया कौन से लैंड का हिस्सा है? अंगारा लैंड का, लॉरेशिया का। और यहाँ पे हमारा है इंडिया, ठीक है, इंडिया यहाँ है मान लो, ठीक है। इंडिया जो था वो ऑस्ट्रेलिया जो यहाँ पे है, ये सेम प्लेट के अंदर आते थे, मैंने बताया था इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट, यही था ना इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट। फिर ये प्लेट जो है ये मूव करना शुरू किया, ये प्लेट मूव करना शुरू किया। तो याद है कि नहीं याद है तुमको, मैं जरा देखूं, ये जो एरिया था यहाँ जहाँ पानी भरा हुआ है, देखो प्लेट जो है इस तरीके का मतलब नहीं है कि क्रैक हो गया है, दोनों अलग अलग पड़े, नहीं, जुड़े ऐसे लगे पड़े, लेकिन एक डीप क्रैक है। यूरोप और एशिया ये एक प्लेट के नीचे आ रहे थे, इसलिए हम लोग इसको बोलते हैं Eurasian plate. Eurasian plate. Europe और एशिया एक ही प्लेट के नीचे आ रहे थे, जिसको हम कहते हैं यूरेशियन प्लेट। और INDIA और ऑस्ट्रेलिया भी एक ही प्लेट के नीचे आ रहे थे, जिसको हम कह रहे हैं Indo Australian plate, Indo Australian, Australian plate. अब हुआ ये कि ये कल्चर इन द एस्थेनोस्फीयर, ये इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट मूव करने लग गया यूरेशियन प्लेट की तरफ, ठीक है। अब इसका साइड व्यू देखो, ठीक है बेटा, मैं बार बार तुमको एक चीज़ बोल रही हूँ, फिर से मिटा के एक बार बोल दे रही हूँ क्योंकि पक्का कर लूँ कि सबको समझ में आ गया है। ये यूरोप और एशिया दोनों ही चीज़ एक ही, एक ही प्लेट के नीचे है, इसीलिए हम इसको बोलते हैं Eurasian plate. Europe plus Asia Eurasian. और INDIA, INDIA का ये वाला हिस्सा जो तुम जानते हो, है ना, ये वाला हिस्सा हम सब जानते हैं, अभी कितना वियर्ड सा बन गया। INDIA का ये वाला हिस्सा जो तुम जानते हो, ये वाला, और यहाँ से ऑस्ट्रेलिया का ये हिस्सा, ये भी एक ही प्लेट के नीचे आ रहा था, जिसको तुम बोलते हो इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट। यहाँ तक समझ में आया? अब अगर मैं प्लेट्स ऐसे बना रही हूँ, ये एक प्लेट है और ये एक प्लेट है, इसका मतलब ये नहीं है कि यहाँ से जो है, यहाँ से खाई है तुम नीचे गिर जाओगे, नथिंग लाइक that. ये जस्ट क्रैक्ड है। जैसे कि मानो तुम्हारे पास एक प्लेट था और तुमने प्लेट पे क्रैक किया, मतलब तोड़ दिया उसको, और उस तोड़े हुए चीज़ों को एक साथ ऐसे जुटा जुटा के चिपका चिपका के रख दिया, तो ऐसा तो नहीं है ना कि कोई गैप रहा है, जुड़ा हुआ है साथ में, बस क्रैक हो चुका है। यही यहाँ पे मतलब है, इजंट it? सो यहाँ पे यही मतलब है, ये जो प्लेट है और ये जो प्लेट है इसके बीच में ऐसा नहीं है कि तुम खाई है, यहाँ भी अपना आराम से एक प्लेट कंटिन्यू है, चल रहा है, छोटे बड़े प्लेट्स यहाँ पे भी है। और ये पूरा हिस्सा में टेथिस सी फैला हुआ था, हाँ है ना, टेथिस सी फैला था, ये मैं बता चुकी हूँ। ये पूरा पानी वाला हिस्सा टेथिस सी ही तो है, बिल्कुल दीदी पता है ये वाला चीज़। तो हुआ क्या देखो, हुआ ये बेटा, अब INDIA को तुम साइड से देखो, ये INDIA है और INDIA के ऐसे टेथिस सी अगर यहाँ पे है तो ऐसे फ्लोर होगा उसका। कंटिनेंटल क्रस्ट थोड़ा मोटा होता है, ओशनिक क्रस्ट पतला होता है बिकॉज आधा दूर तक तो पानी भरा रहेगा। तुम इमेजिन कर पा रहे हो, क्योंकि आधा दूर तक तो पानी ही भरा रहेगा ना, इसलिए इस पार्ट को थोड़ा पतला रहना पड़ता है, जबकि ये वाला हिस्सा बहुत मोटा होता है। तो INDIA का कंटिनेंटल क्रस्ट तो मोटा है, लेकिन ओशनिक क्रस्ट जो है वो क्या है, वो ऑफ कोर्स पतला है, और इसके ऊपर है टेथिस सी। बिल्कुल दीदी, यहाँ तक मुझे एकदम समझ में आ गया, वेरी गुड। अब यहाँ देखो, इसके बाद यहाँ पे तुम्हारा कौन सा प्लेट है मुझे बता सकोगे? यूरेशियन प्लेट है, यूरेशियन प्लेट है, कोई डाउट? बिल्कुल नहीं। अब मैंने क्या बताया था, मैंने ये बताया था कि कंटिनेंटल प्लेट के मुकाबले ओशनिक वाला जो पार्ट होता है वो ज़्यादा भारी होता है, जस्ट बिकॉज ओशनिक वाले पार्ट में पानी है और जो ओशनिक फ्लोर होता है वो जिन जिन चीज़ों से मिलकर बना होता है वो ज़्यादा आमतौर पे ज़्यादा ही भारी होता है। दीदी थोड़ा और अच्छे से समझाइए, कंटिनेंट जो होता है वो जिस चीज़ों से मिलकर बना है, जिस चीज़ों से मिलकर बना है मतलब एल्यूमिनियम, आयरन, ये जिस मिनरल से मिलकर के बना है वो कम भारी है, जबकि ओशनिक क्रस्ट जो होता है, ओशन का फ्लोर जिससे बना होता है वो ज़्यादा भारी होता है। इसलिए तुम बोलोगे दीदी INDIA का प्लेट ज़्यादा भारी है क्योंकि उसके सामने इस तरीके से टेथिस सी का फ्लोर है। और ऐसे INDIA के प्लेट की ओर से और ऐसे यूरेशिया के प्लेट की ओर से रिवर आ रहे हैं, बिल्कुल जियो सिंक्लाइन याद आ रहा होगा, और सेडिमेंट्स जमा कर रहे हैं, जमा कर रहा है, और यहाँ पे भार बढ़ रहा है। भार बढ़ते बढ़ते देखो बेटा क्या होगा, अब भार बढ़ते बढ़ते INDIA का प्लेट का ये ओशन वाला हिस्सा, ये टेथिस सी के नीचे ओशनिक क्रस्ट वाला हिस्सा नीचे गिर जाएगा, नीचे धंस जाएगा और यूरेशियन प्लेट ऊपर चढ़ने लगेगा। ये यूरेशियन प्लेट है, तुम देखो ये वाला हिस्सा नीचे चला गया और ये वाला आगे को प्रोसीड कर रहा है। जब ऐसा हुआ होगा तो टेथिस सी के सेडिमेंट्स का क्या हाल हुआ होगा? क्या वो गायब हो जाएंगे? क्या वो नीचे चले जाएंगे? नहीं, वो इस तरीके से फोल्ड्स क्रिएट कर देंगे, इस तरीके से फोल्ड्स क्रिएट कर देंगे और इसी को तुम HIMALAYA कहते हो। और अच्छा से देखो, जब तक दिमाग में ना घुस जाए मैं रिपीट करूंगी। मतलब यहाँ पे देखो, ये INDIA है, INDIA तो कंटिनेंटल क्रस्ट से बना है, और INDIA का आगे वाला हिस्सा तुमको याद होगा, अगर तुमको दिखा दूँ, ये INDIA का प्लेट था, इसके आगे तक टेथिस सी आ रहा था, यहाँ तक क्रस्ट था और यहाँ टेथिस सी आ रहा था और यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया का था, और ये प्रोसीड कर रहा था यूरेशियन प्लेट की तरफ। अब देखो हुआ क्या, INDIA का प्लेट और आगे है टेथिस सी, टेथिस सी, और दीदी यहाँ पे है यूरेशियन प्लेट। यहाँ तक हमको समझ में आया। देखो बेटा हुआ क्या, हुआ ये कि चूंकि ये वाला हिस्सा ज़्यादा भारी है, भाई क्यों भारी है? क्योंकि इसके ऊपर ऐसे टेथिस सी है और टेथिस सी के ऊपर भी बहुत सारे ऐसे सेडिमेंट्स जमा हो गए हैं, सेडिमेंट्स ऐसे जमा है, सेडिमेंट सेडिमेंट सेडिमेंट्स, है ना। अब देखो हुआ क्या, हुआ ये कि ये वाला हिस्सा ओशनिक क्रस्ट वाला हिस्सा नीचे धंस गया। जब ये नीचे धंस गया, क्यों धंसा दीदी? क्योंकि ये भारी था। अभी आप बता रही हैं कि ओशन का जो क्रस्ट होता है वो ज़्यादा भारी होता है due to presence of certain minerals, जबकि कंटिनेंटल क्रस्ट कंपैरेटिवली कम भारी होता है। अब जब ये नीचे धंसा बेटा तो हुआ ये कि यूरेशियन प्लेट इसके ऊपर चढ़ेगा। दो चीज़ ऐसे भिड़ रहे हैं, उसमें से अगर एक इस तरीके से नीचे जाएगा, ऐसे भिड़ते भिड़ते एक नीचे जाएगा तो दूसरा तो ऊपर चढ़ेगा ना ऑटोमेटिकली, बिल्कुल चढ़ेगा। और ये चढ़ने के दौरान हुआ क्या, टेथिस सी में इतना सेडिमेंट्स जमा था कि वो फोल्ड हो गया इस तरीके से। तो इंडियन प्लेट जो है वो अंदर धंसते गया और ये यूरेशियन प्लेट ऊपर चढ़ते गया, क्योंकि वो हल्का था, जाहिर बात है, और फोल्ड हो गया। और इसी तीन फोल्ड्स को हम पढ़ेंगे आगे, इसको हम हिमालय कहते हैं। हिमालय पांच भागों में है, तीन ही क्यों हुआ हम देखेंगे। और इस वाले को हम तिब्बत प्लेटो कहते हैं जो चाइना की तरफ है, और इसको हम चाइना का एक जो पहाड़ है, तुम्हारा नाम इंपॉर्टेंट नहीं है, वो है, ठीक। दीदी और कुछ बात आप बोलना चाहिए, मतलब ये सेडिमेंट्स का फोल्ड होने से ही हुआ है। दीदी जियोसिंक्लाइन भी तो यही कह रहा था। नहीं, जियोसिंक्लाइन ये नहीं कह रहा था। जियोसिंक्लाइन प्लेट का दूसरे के अंदर धंस जाने का बात नहीं कह रहा था, वो बस भिड़ने से फोल्ड क्रिएट हो रहा है ऐसा कुछ कह रहा था। मैं वैसा कुछ भी नहीं बोल रही, मैं बोल रही हूँ कि यहाँ प्लेट अंदर धंस गया। ये मोस्ट मॉडर्न थ्योरी है और हाईली एक्सेप्टेबल है ये थ्योरी। ठीक है दीदी, फोल्ड क्रिएट हो गया। इसको मैं तुमको एक चीज़ करके दिखाती हूँ। ये मेरे पास एक जस्ट एक पतला सा कवर है जो मेरे को काम का नहीं था तो मैंने फाड़ लिया। तो देखो अगर साइड साइड से मैं चाप लगाऊं, प्रेशर लगाऊं तो होगा क्या, बीच वाला हिस्सा इस तरीके से उठ जाएगा। अब ये हो सकता है कि एक ही फोल्ड में उठे बिकॉज ये पेपर है, अगर चाप ज़्यादा हो तो मल्टीपल फोल्ड्स हो सकते हैं। कुछ वैसा ही हुआ कि यहाँ जमा सेडिमेंट्स इन दो प्लेट्स के आपस करीब आके धंसने के कारण फोल्ड हो गए और ये बना हमारा हिमालय। ये मोस्ट एक्सेप्टेबल थ्योरी है बेटा। तुम्हारे दिमाग में सेंस बैठ रहा है कि नहीं मुझे नहीं पता, बैठना तो चाहिए वैसे। तो दीदी PLATE TECTONIC THEORY आप ज़रा एक बार बताइए, पूरा आप दो वीडियोस में कवर की हैं, थोड़ा सा दिमाग से निकल रहा है।
देखो, प्लेट जो शब्द था मैंने बताया था, plate is a part of lithosphere. Lithosphere दो हिस्सों से मिलकर के बना था, क्रस्ट और आउटर मैंटल का ऊपरी हिस्सा लिथोस्फीयर। लिथो शब्द का मतलब रॉक होता है, इसलिए चट्टानी है, सॉलिड है। और एस्थेनोस्फीयर आउटर मैंटल का लोअर हिस्सा था जो सेमी सॉलिड कंडीशन में था। इसके ऊपर हमारा लिथोस्फीयर फ्लोट करता था। लेकिन बहुत ज़्यादा अगर वाइब्रेशंस होने लग जाए तो ये लिथोस्फीयर ब्रेक कर सकता है और ब्रोकन हिस्से को ही हम प्लेट कहते हैं। लगभग हमारे पास सात मेजर और बीस माइनर प्लेट्स हैं हमारे पास इस धरती पर। बिल्कुल सही हो तुम। हमें मेन जो जानना है वो है कुछ प्लेट्स के बारे में, जो कि है यूरोप और एशिया के नीचे बैठा हुआ प्लेट और INDIA और ऑस्ट्रेलिया जो कि साथ में है, that is Indo Australian and Eurasian plate. हुआ ये दीदी कि जब प्लेट्स मूव करते हैं या तो वो करीब आ सकते हैं, या तो वो दूर जा सकते हैं, या तो वो इस तरीके से साइड साइड हिल सकते हैं। करीब आना यानी कन्वर्जेंट प्लेट्स को ही हमें पढ़ना है, उसी से माउंटेन का निर्माण हुआ है, हमारे हिमालय का निर्माण हुआ है। तो जब प्लेट्स आपस में करीब आए तो जो ओशनिक वाला हिस्सा था वो ज़्यादा भारी था, वो नीचे चला गया और टेथिस सी के ऊपर जमा सेडिमेंट्स फोल्ड हो गए। उसी को बेटा हम कहते हैं हिमालय। यहाँ तक समझ में आया? चूँकि ये फोल्ड होके क्रिएट हुआ है, ये डिपॉजिट्स जो टेथिस सी में थे ये फोल्ड होके बने हैं, इसलिए ये माउंटेन तो है, लेकिन कैसा टाइप का माउंटेन है? फोल्ड माउंटेन है। इसलिए हिमालय एक फोल्ड माउंटेन है। फोल्ड माउंटेन के बारे में खासियत ये है बेटा कि ये और जितना धंसते जाएगा, ये जितना धंसते जाएगा फोल्ड माउंटेन का हाइट और बढ़ते जाएगा। तुम सोचो ना, साइड साइड से जितना प्रेशर लगाओगे फोल्ड्स और बड़े होंगे। इसलिए हिमालय का साइज भी लगातार बहुत ही ज़्यादा सालों में, लेकिन कुछ कुछ सेंटीमीटर्स बढ़ते ज़रूर हैं, ऐसा होता है, कुछ मीटर्स बढ़ते हैं, ठीक है। तो फोल्ड माउंटेन्स का हाइट इंक्रीज हो सकता है। तो हिमालय एक फोल्ड माउंटेन है, ये तो साबित हो चुका है। दीदी ये जो नीचे ओशनिक क्रस्ट का हिस्सा जा रहा है इसके साथ क्या होगा? ये क्या ऐसे ही रहेगा? नहीं, लिथोस्फीयर का ही हिस्सा था प्लेट भाई, टुकड़ा टुकड़ा में ही था। इसके नीचे एस्थेनोस्फीयर था, एस्थेनोस्फीयर में मैग्मा है जो कि गर्म होता है। गर्मी के कारण ये रॉक जो है ये पिघलने लगेगा, जो अंदर गया है ये पिघल जाएगा। पिघला हुआ मैग्मा दीदी क्या होगा? तुम सोचो ना, जगह तो इतना ही है ना, जगह तो इंक्रीज नहीं हुआ है नीचे का, लेकिन एक्स्ट्रा मैग्मा ऐड हो गया है, इसीलिए ये मैग्मा बाहर निकलना चाहेगा, क्योंकि जब एक्स्ट्रा हो जाएगा तो एक्स्ट्रा को बाहर लीक होना पड़ेगा, तो ये क्रैक्स ढूँढने लग जाता है और जहाँ से क्रैक मिलता है वो वहाँ से बाहर निकलता है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये हिमालय के नीचे कोई क्रैक डेवलप नहीं कर पाता, क्योंकि हिमालय नौ किलोमीटर जितना बड़ा है, उतना क्रैक से नहीं निकल सकता, इसलिए हिमालय के रीजन में तुमको कोई वोल्केनो नहीं देखने मिलेगा। लेकिन हाँ, जब ये पिघला हुआ मैग्मा ऊपर धक्का मारता होगा तो अर्थक्वेक आता होगा दीदी, क्योंकि बहुत ज़्यादा कंपन, बहुत ज़्यादा वाइब्रेशंस क्रिएट होते होंगे। बिल्कुल, इसलिए हिमालय वाला इलाका अर्थक्वेक प्रोन एरिया है। प्रोन यानी यहाँ पे अर्थक्वेक आने का चांसेस ज़्यादा है। लेकिन आप वोल्केनो नहीं देख सकता क्योंकि हिमालय काफ़ी मोटा है, यहाँ से कोई क्रैक के ज़रिए निकल नहीं सकता। हालांकि अगर कहीं कहीं क्रैक होगा तो ज़रूर निकलेगा। ठीक है, तुमको समझ में आया? ये था पूरा बेटा formationofhimalaya. मेरा लक्ष्य पूरा हुआ। मैं हिमालय के पीछे पूरा रीज़न देना चाहती थी, बिकॉज हमारा इतना महान हिमालय को हम कैसे कैसे यूं ही ऊपर ऊपर से पढ़ के चले जाए। इंडिया की हिस्ट्री का एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है ये, GEOGRAPHY का एक इंपॉर्टेंट पार्ट है, इसलिए बहुत ध्यान से पढ़े हैं हम लोग। मिलते हैं अगले वीडियो में, till then take care, stay safe, bye.